दोस्तों एमटीएस कंपनी का नाम तो आप कभी ना कभी सुने ही होंगे। MTS मोबाइल telecom सर्विस। अगर आप 2010, 11, 12, 13 या 14 साल तक भी अपने मोबाइल फ़ोन को यूज़ करते हैं तो तब आप एमटीएस नाम का रमरमा तो कहीं जगह के अंदर सुने होंगे, क्योंकि तब एमटीएस एक ऐसा कंपनी था जो आपको अनलिमिटेड का मज़ा जो है वो यहाँ पर दिया था। एमटीएस कंपनी, एमटीएस का मोबाइल फ़ोन अगर आप लेना चाहते हैं तो आपको प्योर मोबाइल फ़ोन खरीदना होता है। ऐसा नहीं है आप किसी भी मोबाइल फ़ोन के अंदर एमटीएस का सिम लगाकर उसे चला सकते हैं। तो आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि एमटीएस जैसे कंपनी भारत के मार्केट के अंदर बंद क्यों हो गया, एमटीएस कंपनी को क्यों बंद कर दिया गया भारत के अंदर, क्या जियो की वजह से वो बंद हुआ या जियो से पहले वो बंद हो गया था, पूरा डिटेल्स बताऊंगा इस वीडियो के अंदर। तो अगर आपको इसके बारे में जानना है, एमटीएस के हिस्ट्री के बारे में जानना है, तो डेफिनेटली वीडियो को आखिर तक देखिए, बहुत सारे जानकारी इस वीडियो के अंदर मिलने वाला है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों एमटीएस कंपनी की अगर मैं शुरुआत टाइम की बात करता हूं तो पहले इस कंपनी का नाम एमटीएस नहीं था, इस कंपनी का नाम था रेनबो, जो मेनली राजस्थान के अंदर अपने सर्विस को प्रोवाइड कर रहे थे। पहले कुछ साल वो राजस्थान के अंदर अपने सर्विस को प्रोवाइड करने लगे और एक huge amount of subscribers MTS Rajasthan के अंदर एक्वायर किया। अब ये जो रेनबो कंपनी वो सिस्टम और सैम कह के दो कंपनी के साथ पार्टनरशिप करके यहाँ पर किया गया था। यहाँ पर इंडिया के एक कंपनी और रशिया के एक कंपनी मिलकर रेनबो कंपनी को बनाया था। बाकी जो telecom कंपनीज है वो मेनली जीएसएम पर अपने सर्विस को प्रोवाइड कर रहे थे, लेकिन एमटीएस जो है वो अपने सीडीएमए के अंदर सर्विस प्रोवाइड कर रहे थे। देखिए सीडीएमए को चूज करने का मेन जो मकसद है कि वहां पर कॉल क्वालिटी काफी बढ़िया होते हैं, इंटरनेट स्पीड भी काफी बढ़िया होते हैं। आज के डेट के अंदर आप फोर जी सर्विस को यूज कर रहे हैं और फोर जी के अंदर आप काफी जबरदस्त स्पीड यहाँ पर पा रहे हैं। लेकिन तब के टाइम के अंदर अगर मैं 2010, 11, 12 साल की बात करता हूं तो तब के टाइम पर एमटीएस की तरफ से एक मॉडेम को लॉन्च किया गया था, जो मेनली आप अपने प्लग के अंदर आ, मतलब घुसा कर मेनली उसके अंदर इंटरनेट हॉटस्पॉट को क्रिएट कर सकते हैं, वाईफाई हॉटस्पॉट को क्रिएट कर सकते हैं और अपने डिफरेंट डिवाइसेस के अंदर मेनली जो इंटरनेट है वो आप यहाँ पर चला सकते हैं। तो तब के टाइम के अंदर 9.8 एमबीपीएस का स्पीड एमटीएस ब्लेज की मदद से दिया जा रहा था और इसके अंदर कुछ ऐसे ऑफर्स भी प्रोवाइड किए जा रहे थे कि देखिए अगर आप एक बार ब्लेज डिवाइस खरीद लिए तो आने वाले छः महीने तक आप अनलिमिटेड इंटरनेट को यूज़ करो। मतलब जियो के आने के पहले ही एमटीएस जैसे कंपनी आपको अनलिमिटेड का मज़ा यहाँ पर दिया था। और देखिए एमटीएस सीडीएमए कंपनी होने के नाते तो उनको ज़्यादा खर्च नहीं होता कि भाई वो अगर अनलिमिटेड सर्विस को यहाँ पर प्रोवाइड करे तो कंपनी के अंदर ह्यूज अमाउंट ऑफ खर्चे हो जाते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। एमटीएस के अंदर खर्चे जो है वो काफ़ी ज़्यादा कम होते थे और वो कस्टमर को काफ़ी बढ़िया तरीके से अपने सर्विस को प्रोवाइड कर रहे थे। तो पहले एमटीएस कंपनी राजस्थान सर्किल के अंदर अपने सर्विस को प्रोवाइड करने लगे। उसके बाद एमटीएस ने सोचा कि भाई देखो पूरे भारत के अंदर अभी सर्विस को दिया जाए, क्योंकि राजस्थान के अंदर हमारा जो सक्सेस है वो काफ़ी बढ़िया है। तो उसके बाद पूरे भारत के अंदर वो अपने सर्विस को प्रोवाइड करने लगे। पूरे भारत के टोटल 22 ऐसे सर्कल्स है जहां पर एमटीएस अपने सर्विस को प्रोवाइड करने लगे। और मैं पहले ही बता चुका हूं कि एमटीएस का सबसे बढ़िया बात था कि एमटीएस का जो नेटवर्क है उसके अंदर कोई भी दिक्कत नहीं होते थे और कॉल क्वालिटी जो वो काफी जबरदस्त होते। तब ये वोल्टी का सिलसिला नहीं था, लेकिन फिर भी जो कॉलिंग क्वालिटी आपको मिलते थे वो काफी जबरदस्त मिलते थे। प्रॉब्लम निकल के आया दो हजार बारह साल के अंदर।
2012 साल के अंदर हमारे ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की तरफ से एमटीएस के 22 सर्किल के लाइसेंस में से 21 का लाइसेंस को कैंसिल कर दिया। तब डिफरेंट सिलसिला हुआ था जिसकी वजह से हमारे ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ऐसा डिसीजन लिया गया था। लेकिन कोई बात नहीं, 2013 साल के अंदर एमटीएस कंपनी ने गवर्नमेंट की तरफ से फिर से ऑक्शंस किया गया और 2013 साल के अंदर एमटीएस ने वो जो 21 लाइसेंस को कैंसिल किया था वहां पर से 8 लाइसेंस फिर से उन्होंने पा लिया। तो टोटल 9 सर्किल के अंदर एमटीएस 2013 साल के अंदर अपने सर्विस को चला रहे थे और काफी बढ़िया तरीके से चला रहे थे। एक साल बहुत ही बढ़िया गया, लेकिन प्रॉब्लम निकल के आया 2014 साल के अंदर। आपको पता है गवर्नमेंट चेंज हो गया था 2014 साल के अंदर और गवर्नमेंट चेंज होने के बाद रूल्स एंड रेगुलेशंस भी यहाँ पर चेंज हो गया। दोस्तों तब मेनली बाकी जो भी telecom कंपनी था, तब आपको पता है भारत के अंदर 10 या 11 telecom कंपनी था। हर एक telecom कंपनी अपने सर्विस को जीएसएम के अंदर प्रोवाइड कर रहे थे, लेकिन एमटीएस अपने सर्विस को सीडीएमए के अंदर प्रोवाइड कर रहे थे और दिक्कत जो है वो यहीं से ही हमारे सामने निकल के आया। एमटीएस का जो सीडीएमए सर्विस है उसका जो लाइसेंस फीस है उसे जीएसएम से ऑलमोस्ट डेढ़ से दो गुना ज़्यादा बढ़ा दिया गया। वो डिफरेंट मतलब सर्किल टू सर्किल डिपेंड करते हैं, डेढ़ से दो गुना बढ़ा दिया गया। मतलब फॉर एग्जांपल आपको दिल्ली के अंदर सर्विस प्रोवाइड करना है तो दिल्ली के अंदर जो जीएसएम कंपनीज है, फॉर एग्जांपल एयरटेल था, था वोडाफोन था, आइडिया कंपनी था, reliance communication था, बहुत सारे कंपनी था जो जीएसएम के ऊपर काम कर रहे थे, तो उनके लिए फॉर एग्जाम्पल आपको 6000 करोड़ रुपए गवर्नमेंट को देना होगा लाइसेंस पाने के लिए। ठीक उसी जगह एमटीएस कंपनी को वो सिमिलर जगह के अंदर अपनी सीडीएमए सर्विस को चलाने के लिए 10 से 12 हजार करोड़ रुपए गवर्नमेंट को देना पड़ रहा था। ये तो बिल्कुल भी ठीक नहीं है। एमटीएस के अंदर 35 मिलियन से भी ज्यादा का कस्टमर्स था, मतलब एक अच्छे खासे सब्सक्राइबर बेस था एमटीएस कंपनी के अंदर और अनलिमिटेड का मजा भी यहाँ पर देने लगा। एमटीएस कंपनी उसके बाद चल नहीं पाया, धीरे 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 2014-15 तक चला। 2016 के जनवरी के अंदर एमटीएस कंपनी, मतलब जो अनिल अंबानी का reliance communication कंपनी था, जियो तो मुकेश अंबानी का कंपनी है, तो उनके बड़े भैया जो अनिल अंबानी है उनका जो कंपनी था reliance communication, उनको बेच दिया गया एमटीएस कंपनी। तो एमटीएस का खेल जो है वो खत्म हो गया। दोस्तों जियो आने से पहले ही एमटीएस का खेल खत्म हो गया था। Due to government rules and regulations ऐसा चीज हुआ है एमटीएस के साथ। अगर एमटीएस आज के डेट के अंदर भी अपने सर्विस को प्रोवाइड करते हैं ना, तो जियो से ज़्यादा स्पीड आपको देते हैं और जियो से सस्ते में आपको काफ़ी बेहतरीन बेनिफिट्स आपको प्रोवाइड करते हैं एमटीएस। क्योंकि पहले अनलिमिटेड का मज़ा जो है वो हमें एमटीएस ही देखने के लिए मिला, क्योंकि MTS to MTS unlimited calling, तब कॉलिंग के लिए भी आपको अच्छे खासा चार्ज देना पड़ता था, आपको पता है वो चीज़। लेकिन 2016 के अंदर reliance communication ने एमटीएस को परचेस कर लिया, उसके बाद एमटीएस का खेल खत्म और दो साल के बाद reliance communication भी बैंकरप्ट हो गया ड्यू टू जियो। तो आशा करते हैं आपको ये पता चल पाया है कि एमटीएस कंपनी भाई क्यों भारत के अंदर बैंकरप्ट हो गया, क्यों बंद हो गया भारत के अंदर। एक अच्छे खासे कंपनी, एक अच्छे खासे सर्विस प्रोवाइडर। मैं खुद एमटीएस का चार फ़ोन अभी भी मेरे पास है, एमटीएस का चार फ़ोन जो मैं खुद अभी भी मतलब यूज़ तो नहीं करता, मतलब देखता हूँ भाई एक टाइम ऐसा भी था। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए, ये वीडियो की मदद से थोड़े बहुत जानकारी मिला तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके पास में बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो डेली बेसिस देखने के लिए।
Thanks for watching, bye and take care. आपसे फिर से मुलाकात होगी ऐसी कोई नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा।